नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को तिरंगे का सम्मान सुनिश्चित करने के लिए एक सलाह भेजी है। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रीय सांस्कृतिक और खेल आयोजनों के अवसरों पर इवेंट के बाद जनता द्वारा लहराए गए कागज से बने राष्ट्रीय ध्वज को ना तो तोड़ा जाए, ना ही जमीन पर फेंका जाए। आज चौहत्तरवां भारतीय थल सेना दिवस है। इस अवसर पर दिल्ली के करियप्पा परेड ग्राउंड में परेड आयोजित की गई। सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने इस परेड का निरीक्षण किया। नरवणे ने कहा कि पाकिस्तान आतंकवादियों को पनाह देने की अपनी आदत से लाचार है। सरहद पार से ड्रोन द्वारा हथियारों की तस्करी की कोशिश भी जारी है। पीएम राष्ट्रपति ने इस दौरान शुभकामनाएं भी दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18 जनवरी को उत्तर प्रदेश के वाराणसी के भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं से संवाद करेंगे। पार्टी ने शनिवार को ये जानकारी दी। निर्वाचन आयोग द्वारा उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ मोदी का यह पहला राजनीतिक कार्यक्रम होगा। जम्मू कश्मीर की सोपोर पुलिस ने ज्वाइंट नाका पर लश्कर के तीन आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से दो पिस्तल, दो पिस्तल मैगजीन और तेरह पिस्तौल राउंड और एक हथगोला बरामद हुआ है। ये मामला 11 जनवरी का है। इस तरह जम्मू कश्मीर पुलिस की तत्परता के चलते बढ़े साजिश को नाकाम कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर में टेरर मॉनिटरिंग ग्रुप के रणनीतिक आतंकी गुटों पर भारी पड़ रही है। टीएमजी की प्रभावी कार्रवाई के चलते आतंकियों के जमीन नेटवर्क पर नकेल कसने में काफी कामयाबी मिली है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच विशेषज्ञों का कहना है कि कोरोना के हल्के संक्रमण के मामले में एंटीवायरल दवाई पैरासिटामोल ही काफी है। उन्होंने मोलनुपिरवीर और एजिथ्रोमाइसिन के भारी उपयोग को लेकर चिंता जताई है। उनका कहना है कि पैरासिटामोल और अन्य सहायक दवाइयां हल्के लक्षण के केस में बीमारी से उबरने के लिए काफी है। जिन रोगियों को कोरोना टीका नहीं लगा है, वो लंबे समय से किसी बीमारी से ग्रसित है तो उन्हें उच्च जोखिम वाला रोगी माना जा सकता है। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर हर दिन रिकॉर्ड बनाती जा रही है। दैनिक मामलों में जबरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में करीब 2.7 लाख नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं। हालांकि रिकवरी के आंकड़े राहत देने वाले हैं। सरकार के मुताबिक कल करीब 1.22 लाख लोगों ने इस महामारी को मात दी है। दिल्ली की एक अदालत ने बुल्ली बाई ऐप बनाने वाली नीरज बिश्नोई की जमानत अर्जी शुक्रवार को यह कहते हुए खारिज कर दी कि इस ऐप पर अपमानजनक और सांप्रदायिक रंग वाली सामग्री के साथ मुस्लिम महिलाओं के विरुद्ध मानहानिकारक अभियान चलाया जा रहा था। दिया मिर्जा फिल्मों में तो व्यस्त है ही, साथ ही इन दिनों वो अपने मदरहुड को भी एंजॉय कर रही हैं। बीते साल उन्होंने अपने बेटे आव्यान को जन्म दिया है। सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहने वाली दिया ने अब अपने बेटे का एक वीडियो साझा किया है। हालांकि उन्होंने उनका चेहरा तो नहीं दिखाया, लेकिन उनका बेटा जमीन पर लेटा हुआ है और टंगे हुए खिलौने के साथ खेल रहा है। इस वीडियो को साझा करते हुए फैंस से लेकर सितारों के भी खूब कॉमेंट्स आए हैं। सभी ने उनके बेटे को प्यार जताया है।
दिल्ली में कोरोना का पीक आने के बाद अब मामलों में कमी आना शुरू हो गई है। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने शनिवार को कहा कि दिल्ली में कल कोरोना के मामले परसों की तुलना में साढ़े चार हज़ार कम आए थे। दिल्ली में कोरोना के मामले पीक पर हैं, लेकिन कल से मामलों में गिरावट जारी है। जैन ने यह भी कहा कि आज दिल्ली में कोविड के मामलों में चार हज़ार की कमी होने की उम्मीद है। पॉजिटिविटी रेट लगभग तीस प्रतिशत होगा। उन्होंने कहा कि पिछले पांच छह दिनों में अस्पताल में भर्ती होने की दर नहीं बढ़ी है। कभी अयोध्या तो कभी मथुरा, आखिरकार सीएम योगी की लड़ने के लिए भाजपा ने गोरखपुर सीट फाइनल कर दी है। वैसे दो दिन पहले जब योगी आदित्यनाथ के अयोध्या से लड़ने की संभावना खबरों की शक्ल लेने लगी थी तो गोरखपुर में भी सियासी चर्चाएँ तेज हो गई थी। भाजपा और हिंदूवादी संगठनों से जुड़े लोग सवाल उठा रहे थे कि आखिर सीएम गोरखपुर से क्यों नहीं लड़ रहे हैं। गोरखपुर के मेयर सीता राम जायसवाल ने तो भाजपा नेतृत्व से सीएम को गोरखपुर की नौ में से किसी सीट पर चुनाव लड़ा देने की मांग तक कर दी थी। आगामी पंजाब विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने छियासी उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। इसके मुताबिक प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू अमृतसर पूर्व से लड़ेंगे। बता दें कि पंजाब में सभी 117 सीटों पर 14 फरवरी को मतदान होगा। 10 मार्च को नतीजे आएँगे। कांग्रेस ने आगामी पंजाब चुनाव में जिन छियासी सीटों पर उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की है, उनमें मुख्यमंत्री चन्नी का नाम भी शामिल है। इसके मुताबिक सीएम चरणजीत सिंह चन्नी चमकौर साहिब से चुनाव लड़ेंगे। आप चाहे फ्रेशर्स हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल्स, अब ऑनलाइन अब जॉब तलाश करना आसान हो गया है। यदि आप बिल्कुल फ्रेशर है तो कुछ साइट्स ऐसी भी हैं जो आपको इंटर्नशिप जॉब दिलाने में मददगार हो सकती है। आइए बताते हैं कुछ ऐसी उपयोगी साइट्स के बारे में जहां आप फ्रेशर्स जॉब, सरकारी और मैनेजमेंट क्षेत्र से जुड़ी नौकरियों की तलाश कर सकते हैं। अगर आप इंटर्नशिप या फ्रेशर जॉब की तलाश कर रहे हैं तो आप फर्स्ट नौकरी www.firstnaukri.com पर उपयोगी एक मंच आपके लिए साबित हो सकता है। देश में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्टार्टअप कारोबारियों से बातचीत की। बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि स्टार्टअप नए भारत की रीढ़ बनने जा रहा है। पीएम ने कहा कि जब भारत आजादी के 100 साल पूरे करेगा तो स्टार्टअप की अहम भूमिका होगी। ये नवप्रवर्तक देश को विश्व स्तर पर गौरवान्वित कर रहे हैं। उन्होंने इस दौरान एक बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि स्टार्टअप्स का ये कल्चर देश के दूर दराज तक पहुंचे, इसके लिए सोलह जनवरी को अब नेशनल स्टार्टअप डे के रूप में मनाया जाएगा। नेशनल कोविड 19 सुपर मॉडल समिति ने कोरोना की तीसरी लहर का अनुमान किया है। समिति ने कहा है कि फरवरी में तीसरी लहर पीक पर होगी। हालांकि तीसरी लहर दूसरी वेव जितनी खतरनाक नहीं होगी। गाजियाबाद स्थित यशोदा अस्पताल के MD doctor P N Arora का कहना है कि एक बार ओमिक्रॉन मुख्य वेरिएंट के तौर पर डेल्टा को रिप्लेस करना शुरू करेगा तो कोरोना के मामले तेजी से बढ़ेंगे। ओमिक्रॉन वेरिएंट तीसरी लहर का कारण बनेगा। निश्चित रूप से कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है। पेशे से टेक्सटाइल डिजाइनर अभिषेक पाठक ने करीब 10 साल अलग अलग कंपनियों के साथ काम किया और फिर अपने जुनून की वजह से उद्यमिता को आजमाने का निर्णय लिया है। पारंपरिक कला और क्राफ्ट में गहरी रुचि थी तो उन्होंने ग्रामीण बुनकरों के साथ काम करना शुरू किया। दो साल पहले अभिषेक ने ग्रीन वेयर नाम से अपनी एक कंपनी की नींव रखी जो विभिन्न प्रकार के सोलर वस्त्र बना रही है जो पर्यावरण के अनुकूल है।
केरल में लगातार कोविड 19 के मामले बढ़ रहे हैं, जिसको देखते हुए कक्षा नौवीं तक के स्कूल छात्रों की शारीरिक कक्षाओं को 21 जनवरी तक स्थगित कर दिया गया है। साथ ही मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने संबंधित अधिकारियों को 16 जनवरी से दर्शन के लिए बुकिंग कराने वाले श्रद्धालुओं को सबरीमाला तीर्थ यात्रा स्थगित कराने का संदेश देने का भी निर्देश दिया है। मकर संक्रांति के साथ जहाँ सूर्यदेव दक्षिणयान से उत्तरयान यानी कि मकर राशि में प्रवेश करते हैं, वहीं ठंड भी कम होने लगती है। लेकिन इस साल मौसम चक्र कहीं और ही इशारे दे रहा है। पहाड़ों में हिमपात और मैदानी क्षेत्र में लगातार कई दिन हुई बारिश के बाद ठंड पहले से ज्यादा बढ़ गई है। शुक्रवार को कोहरे और बादलों ने दिल्ली एनसीआर सहित पूरे उत्तर भारत को ऐसा घेरा कि अधिकतम तापमान में पांच डिग्री तक की गिरावट दर्ज की गई है। इसकी वजह से मौसम विभाग ने इसे कोल्ड डे की संज्ञा दी है। शनिवार को भी ऐसा ही मौसम बने रहने की संभावना है। कोरोना महामारी की तीसरी लहर में मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। नए साल के पहले दिन दैनिक संक्रमण दर जहां दो प्रतिशत थी, वहीं अब इसे पंद्रह प्रतिशत के करीब पहुंचा गई है, यानी कि दो हफ्ते में इसमें तेरह प्रतिशत से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में दैनिक संक्रमण दर तीस प्रतिशत के करीब पहुंच गई है। साप्ताहिक संक्रमण दर भी दो अंकों में पहुंच गई है। प्रतिदिन सामने आ रहे नए मामलों की संख्या तो पिछले कुछ दिनों से तेज रफ्तार में बढ़ी रही है, जिसके परिणामस्वरूप सक्रिय मामले भी अपने दो सौ बीस दिन के उच्चतम स्तर पर पहुंच गए हैं। विश्व आर्थिक मंच के ऑनलाइन आयोजित होने जा रहे दावोस एजेंडा शिखर सम्मेलन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले दिन संबोधित करेंगे। पांच दिवसीय यह शिखर सम्मेलन सत्रह जनवरी से शुरू हो रहा है, जिसमें अन्य वैश्विक नेता भी दो हज़ार बाईस के लिए विश्व को लेकर अपने दृष्टिकोण साझा करेंगे। डब्ल्यूईएफ को कोरोना महामारी के चलते सालाना बैठक का प्रत्यक्ष आयोजन रद्द करना पड़ा है। कोरोना वायरस के खिलाफ टीकाकरण अभियान के बढ़ते दायरे के साथ ही इसकी रफ्तार भी बढ़ गई है। तीन जनवरी से इस अभियान के दायरे में पंद्रह से अठारह साल के किशोरों को भी लाया गया है और मात्र बारह दिन में ही इस आयु वर्ग के करीब तैंतालीस प्रतिशत किशोरों को कोरोना रोधी वैक्सीन की पहली डोज लगा दी गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के कोविन पोर्टल से शुक्रवार रात साढ़े ग्यारह बजे तक के आंकड़ों के मुताबिक अब तक पंद्रह से अठारह साल तक के कुल मिलाकर के तीन दशमलव दो पांच करोड़ से अधिक किशोरों को टीके की पहली डोज लगाई गई है। देश भर के डॉक्टरों ने कोरोना महामारी की तीसरी लहर के दौरान बेवजह दवा लेने और मरीजों के अस्पताल में भर्ती होने पर चिंता जताई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को लिखे खुले पत्र में पैंतीस डॉक्टरों के समूह ने कहा कि संक्रमितों की जांच, दवा और अस्पताल में भर्ती करने का फैसला वैज्ञानिक साक्ष्यों के आधार पर किया जाना चाहिए। डॉक्टरों ने मंत्रालय से इस मामले में तत्काल हस्तक्षेप करने को भी कहा है। कोरोना वैक्सीन, कोवैक्सीन और कोविशील्ड को बाजार में लाने की अनुमति के लिए और डेटा की जरूरत होगी। Drugs controller general of India की सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी की शुक्रवार को हुई बैठक में फिलहाल दोनों वैक्सीन को बाजार में लाने की अनुमति नहीं दी गई है। अब अगली बैठक में इस पर फैसला हो सकता है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के जरिए आम लोगों के जीवन स्तर में बदलाव लाने की कोशिश के बीच सरकार का जोर अब इसकी सुलभता की तरफ भी है। इसके लिए सरकार विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय सहित इन क्षेत्र से जुड़े दूसरे मंत्रालयों और संगठनों की तरफ से चलाई जा रही सभी फेलोशिप और स्कॉलरशिप योजनाओं को अब एक प्लेटफॉर्म पर लाने की तैयारी कर रही है। इसका सबसे बड़ा फायदा छात्रों और शोधार्थियों को मिलेगा, जिन्हें अब तक इस योजनाओं से जुड़ी जानकारियों के लिए यहाँ वहां भटकना पड़ता था। इसके साथ ही एक जैसी योजनाओं के लिए एक आवेदन की भी व्यवस्था होगी।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने पिछड़ी जातियों और अति पिछड़ी जातियों पर दाव खेला है। भाजपा ने आज 105 सीटों पर प्रत्याशियों के नाम का ऐलान किया है और इसमें सबसे ज़्यादा टिकट ओबीसी को दिए हैं। वहीं पार्टी ने 19 सीटें अनुसूचित जाति और 10 सीटें महिलाओं को दी है। असल में भाजपा ने अड़सठ फ़ीसदी सीटें ओबीसी, एससी और महिलाओं को दी है। दिल्ली एनसीआर से सटे सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा की रिव्यू बैठक शुरू हुई। वहीं बैठक की शुरुआत में ही चुनाव लड़ने के मुद्दे को लेकर किसान नेताओं में आपस में काफ़ी बहस हुई है। वहीं बैठक के बाद शाम पांच बजे संयुक्त किसान मोर्चा को प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित करवाए जाने की बात कही गई थी। इस बैठक में हरियाणा, उत्तर प्रदेश की सरकार के साथ केंद्र सरकार के वादों और आश्वासनों की समीक्षा की गई है। महाराष्ट्र की तरह गोवा में भी महाविकास अघाड़ी यानी कि कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना गठबंधन के प्रयोग को दोहराने के शिवसेना के आग्रह को कांग्रेस द्वारा ठुकरा दिया गया है। कांग्रेस गोवा में फॉरवर्ड ब्लॉक के साथ मिलकर भाजपा से टक्कर ले रही है। ऐसे में गोवा विधानसभा चुनाव शिवसेना अब एनसीपी के साथ मिलकर लड़ेगी, कांग्रेस इस गठबंधन में शामिल नहीं होगी। आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष और भीम आर्मी के संस्थापक चंद्रशेखर ने शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया है कि उनकी पार्टी और समाजवादी पार्टी में गठबंधन नहीं हो सका है। चंद्रशेखर ने कहा है कि समाजवादी पार्टी के कई मुद्दों पर बात हुई है, लेकिन बात नहीं बनी। अगर सरकार बनती भी है तो हमारे प्रतिनिधि वहां नहीं होंगे। अखिलेश जी सामाजिक न्याय को नहीं समझते। उन्होंने कहा है कि हमें भाजपा को रोकना है, लेकिन अखिलेश जी को दलित की जरूरत नहीं है। अखिलेश यादव ने हमें अपमानित किया है। उत्तर भारत में पड़ रहे कोहरे ने रेल सेवाओं पर अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है, जिसके चलते कई सुपरफास्ट ट्रेन और प्रीमियम ट्रेनों की रफ्तार भी थम गई है। पिछले कई दिनों से ट्रेनों का यही हाल है। बता दें कि कई ट्रेनें लेट से अपने गंतव्य पर पहुंच गई है। दरअसल अलग अलग जगहों से शनिवार को दिल्ली आने वाले कई ट्रेन घंटों की देरी से चल रही है। जम्मू कश्मीर मुख्य सचिव ए के मेहता की अध्यक्षता में हुई राज्य कार्यकारी समिति की बैठक में के लिए गए फैसले की घोषणा करते हुए अधिकारियों ने बताया है कि रात में कर्फ्यू लागू रहेगा और स्कूल और कॉलेज में शिक्षा ऑनलाइन माध्यम से जारी रहेगी। सोमनाथ वेरावल नगर पालिका के संयुक्त अध्यक्ष पीयूष फोफंडी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सोलह सूर्य मंदिरों के जीर्णोद्धार कराने का अनुरोध किया है। प्रभास तीर्थ क्षेत्र जूनागढ़ से वंथली, माधवपुर और तुलसी श्याम और दिलवारा तक फैला हुआ देखा गया है। इन सभी क्षेत्रों को प्रभास तीर्थ क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। प्रभास तीर्थ क्षेत्र कभी सूर्य मंदिर में चमकता हुआ क्षेत्र था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पासवान पवन गोस्वामी, संजीत कुमार, नुन्नू कुमार, विनोद कुमार राज, चिराग कुमार, कृष्णा यादव, अरविंद अरविंद व्यास मुनि, चुन्नू कुमार, अंशु कुमारी, काजल कुमारी, मोहम्मद फैजान, कमलेश कुमार, नीतीश कुमार, प्रियांशु सिंह। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार देश भर में कोविड 19 संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है, ऐसे में क्या आपके पास आसपास कोविड 19 से बचाव को लेकर के प्रोटोकॉल का पालन किया जा रहा है या नहीं? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।